शामली के झिंझाना थाना क्षेत्र के शामली शामला गाँव से पुलिस को सूचना मिली थी कि गाँव के बिटोड़े में संदिग्ध परिस्थितियों में एक नर कंकाल पड़ा हुआ है, जिसके बाद सूचना पर मौके पर पहुँची पुलिस ने पूरे इलाके को सील करते हुए मामले की जाँच पड़ताल शुरू की। जाँच पड़ताल में पुलिस को जले हुए कुछ नर कंकाल की हड्डियाँ मिली, वहीं कंगन में चूड़ियाँ भी दिखाई दी, जिससे पुलिस को प्रतीत हुआ कि ये अवशेष जिसके हैं वो संभवतः कोई महिला है, जिसके बाद फॉरेंसिक टीम व डॉग स्क्वाड को मौके पर बुलाया गया। पुलिस ने पूरे मामले की जाँच पड़ताल शुरू की तो पता चला कि बितोड़े में जो हड्डियाँ मिली हैं वो गाँव के ही रहने वाली एक युवती की है। और जब पुलिस ने परत दर परत मामले की पड़ताल की तो चौंकाने वाला खुलासा सामने आया। पुलिस को जाँच पड़ताल में पता चला कि गाँव के ही रहने वाले व्यक्ति ने पहले तो अपनी बेटी की गला दबाकर हत्या कर दी और उसके बाद उसके शव को ले जाकर बिटोड़े में रखकर उसे आग के हवाले कर दिया। पुलिस की माने तो जब पुलिस ने प्रमोद से पूछताछ की तो उसने बताया कि उसकी बेटी का प्रेम प्रसंग गाँव के ही अन्य जाति में एक युवक के साथ चल रहा था और उसने कई बार अपनी बेटी को अपनी इज्जत का हवाला देते हुए उस लड़के से संबंध ना रखने की बात कही थी, लेकिन उसकी बेटी ने उसकी इज्जत को उस समय तार-तार कर दिया जब वो उक्त लड़के के साथ चली गई और एक रात बाद स्वयं वापस आ गई, जिसके बाद से ही वो क्षुब्ध था और उसको मारने की उसने ठान ली थी। और कल 9 और 10 सितंबर की रात बहाने से उसने अपनी बेटी को कटे हुए धान के खेत में ले जाकर उसका गला दबाकर हत्या कर दी और उसके बाद उसके शव को बिटोड़े में रखकर उसे आग के हवाले कर दिया।
दस नौ दो हज़ार बाईस को थाना झिंझाना में शामली शामला गाँव में एक उपलों के ढेर में हड्डियों के कुछ अवशेष मिले थे, जिस संबंध में स्थानीय पुलिस द्वारा तत्काल मौके पर पहुंचकर घटनास्थल को सुरक्षित किया गया। जो अवशेष थे उनकी फॉरेंसिक जांच हेतु उसे अभिसारित किया गया और स्थानीय पुलिस द्वारा जानकारी करने पर यह ज्ञात हुआ कि वह एक लड़की का शव था जो स्थानीय उसी गाँव की निवासी है और घटना के संबंध में उसका त्वरित 24 घंटों के अंदर अनावरण करते हुए उसके पिता प्रमोद पुत्र नानक को गिरफ्तार किया गया है। पूछताछ के दौरान यह बात प्रकाश में आई कि उस लड़की का संबंध उसी गाँव के किसी अन्य जाति के लड़के से था और इस संबंध में वह एक बार घर से चली भी गई थी। वापस आने के उपरांत उसके पिता उससे लगातार क्षुब्ध रहते थे और यह दुर्भावना उनके मन में पहले से थी। दिनांक नौ ऑब्लिक दस सितंबर की रात्रि को मौका पाकर उन्होंने अपनी पुत्री की गला दबाकर हत्या कर दी तथा उपलों के ढेर में उसका शव डालकर उसे जला दिया। इस संबंध में हत्या के संबंध में अभियोग पंजीकृत किया गया है तथा मृतका के पिता को गिरफ्तार कर अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
बेशक इज्जत के लिए हत्या के मामले में देश के दूसरे इलाकों में भी तप तप होते रहे हैं, लेकिन यूपी में तो ऐसी खबरें हफ्ते पंद्रह दिन में सुनने को मिल ही जाती है। इन अतियों से अंदाजा लगाया जा सकता है कि स्वतंत्र इच्छा रखने का कितना भयानक रूप ले सकता है। Punjab Kesari टीवी के लिए शामली से पंकज मलिक की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।